हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ IAS के हिंदी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है Abhishek Kumar. आज के इस वीडियो में बेसिकली हम ट्रांजिएंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। यह टॉपिक आपके UPSC Mains और प्री दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट है और साथ में यदि डिस्कस किया जाए तो नॉट ओनली फॉर ज्योग्राफी बल्कि यह हर सब्जेक्ट के साथ इंटरकनेक्ट है। मैंने तो पहले यह बता रखा है कि भाई यदि आप UPSC में कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो आपको इंटरकनेक्शन अच्छे से पता होना चाहिए और इंटरकनेक्शन करते हुए आपको अच्छे से आना चाहिए, यानी कि आप जो भी टॉपिक पढ़ रहे हैं उसका अदर सब्जेक्ट के साथ किस प्रकार का रिलेशन है, आपको यह ओवरलैपिंग बहुत अच्छे से और भली भांति आधार पर पता होनी चाहिए, पहली बात। परंतु जब आप ये वाला टॉपिक पढ़ते हैं अर्थात El nino और la nina, तो आप पाएंगे कि सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट यह वेरी करेगा, अर्थात सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट इसकी इंपॉर्टेंस आपको पता चलेगी कि अलग अलग है। जैसे यदि इकोनॉमी के संबंध में आप पढ़ेंगे, जैसे यदि आप डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में यदि आप पढ़ेंगे, एनवायरमेंट इकोलॉजी में यदि आप देखेंगे, तो सभी में इसकी इंपॉर्टेंस बेहद है। जब भी UPSC में मानसून से संबंधित क्वेश्चन आता है कि भारतीय मानसून को समझाइए या फिर विश्व के मानसून को समझाइए, तो याद रखिएगा वहां आवश्यक रूप से आपको यह वर्णन करना होता है कि एक्चुअल में मानसून को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, और उन कारकों में सबसे महत्वपूर्ण कारक आता है El nino और la nina. ये क्यों है? क्योंकि इसके बारे में कहा जाता है कि यह एक प्रकार का ग्लोबल इफेक्टिंग फिनोमेना है, परंतु वास्तविकता यह नहीं है, एक प्रकार का लोकल अकरिंग होता है, अर्थात स्थानीय आधार पर घटित होने वाली घटना जो कि बेसिकली पैसिफिक ओशन या फिर प्रशांत महासागर में घटित होती है, जिसका प्रभाव आपको हिंद महासागर तक देखने के लिए मिलता है, और इवन स्थानीय आधार पर घटित होने वाली घटना वैश्विक आधार पर प्रभाव डालती है। जैसे अब वैश्विक आधार पर किस प्रकार से हो सकता है, तो यदि आप देखेंगे कि जिस वर्ष भारत में सूखा की कंडीशन है उसी वर्ष आप पाएंगे कि यूएसए के जो विंटर्स हैं वो डाइल्यूट हो गए हैं। यदि आप इंडोनेशिया और साथ में ऑस्ट्रेलिया में जाएंगे तो यहां पर फॉरेस्ट फायर की इंटेंसिटी में फर्क आ गया है, यहां पर चक्रवातों की इंटेंसिटी में आपको फर्क देखने के लिए मिलेगा। ठीक इसी प्रकार चिनूक नामक स्थानीय पवन का प्रभाव भी आपको परिवर्तित होता हुआ देखने के लिए मिलता है जिस भी वर्ष यह El nino और la nina की कंडीशन निर्मित होती है। तो आज के इस टॉपिक में हम समझेंगे इसी El nino और la nina के बारे में। अब देखिएगा यहां पर पहले मैं El nino और la nina के बारे में कुछ बातें बता देता हूं। हमारा जो सीक्वेंस रहेगा ये कुछ इस प्रकार का रहेगा, क्योंकि बीच में आप के मन में या आपके जहन में यह क्वेश्चन आएगा कि सर El nino और la nina की बात हो रही है, आप यह क्या अचानक से डिस्कस करने लगे। तो मैं पहले बता दूं कि हमारा सीक्वेंस किस प्रकार से रहेगा। यदि आप देखेंगे बच्चे तो जस्ट अ सेकेंड, यदि आप देखेंगे तो हमारा सीक्वेंस कुछ इस प्रकार से होने वाला है कि सबसे पहले तो हम इस El nino la nina के बारे में जो कॉन्सेप्ट हो सकते हैं, अर्थात जो वोकैब, जो फैक्ट हो सकते हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम फैक्ट को जानेंगे और फैक्ट के पश्चात हम डिस्कस करेंगे एक पवन के बारे में जिनको कहा जाता है सनमार्गी पवन। मैं आपके साथ एक बात आवश्यक रूप से यह बता देता हूं, हर वीडियो में मैं यह डिस्कस भी करता हूं और मेरे जो प्रमोशनल वीडियो रहते हैं उसमें भी मैं यह बार-बार डिस्कस करता हूं कि भाई यदि आप हिंदी माध्यम के छात्र हैं तो आपको यह बात अच्छे से पता होनी चाहिए कि आपको हिंदी का बहुत ही अच्छा नॉलेज होना चाहिए। यानी कि एक पवन का नाम आता है जिसको आप नाम देते हैं ट्रेड विंड का, और इस ट्रेड विंड को बेसिकली नाम दे दिया जाता है किसका, व्यापारिक पवन का, यानी कि ट्रेड विंड तो व्यापारिक पवन। परंतु याद रखें जब आप हिंदी में अपनी आंसर राइटिंग करते हैं तो वहां पर व्यापारिक पवन यदि आपने लिखा हुआ है तो ये आपकी छवि को बिगाड़ने का काम करता है। ऐसे कई और वर्ड्स हैं जिनको मैंने प्रीवियस वीडियो में सुधारा है, परंतु यहां पर एक और वर्ड आप सुधारने का प्रयास करें कि एक्चुअल में यह व्यापारिक पवन जैसा कुछ नहीं होता है। ट्रेड का मतलब होता जरूर है व्यापार, उसको हमने नाम दिया है व्यापारिक पवन। कालांतर में यूरोपियंस के द्वारा इसका यूज किया जाता था ट्रेड के लिए, दैट इज वाई इसको नाम दिया जाता है ट्रेड विंड। परंतु हिंदी के अनुसार यह सही नहीं माना जाएगा। यहां पर व्यापारिक पवन का सही शाब्दिक अर्थ होगा सनमार्गी पवन। और जो मेरी पेड क्लास के यहां पर स्टूडेंट हैं वो इस बात को भली भांति जानते होंगे कि भाई मैंने ये पेड क्लास में भी बार बार पता रखा है कि आपको अपनी हिंदी पर काम करना है। यानी कि जब भी आप आंसर राइटिंग करने के लिए जाएं तो जनरली लोगों का, जनरली हिंदी माध्यम के छात्रों का ये कहना रहता है बीच में थोड़े एक दो वर्ड्स क्या हम इंग्लिश के प्रयोग कर सकते हैं, उसको हिंदी में लिखकर, देवनागरी में लिखकर तो आप कर सकते हैं। परंतु ज्यादा अच्छा ये होगा कि भाई आप हिंदी का ही प्रयोग करें, है ना। आप जैसे हॉटस्पॉट है तो आप हॉटस्पॉट को ऐसे लिख लें भाई, कोई दिक्कत नहीं है। परंतु अब इसको आप तप्त क्षेत्र लिख भी नहीं सकते, है ना। कारण क्या है कि तप्त क्षेत्र का मतलब आधे लोगों को नहीं पता और इसका मीनिंग दूसरा निकल जाता है, है ना। इसका मीनिंग सौर्य तप के आधार पर निकाला जाता है, तो हॉटस्पॉट को हॉटस्पॉट ही लिखना है। परंतु याद रखें कि उसका हिंदी अर्थ आपको पता होना चाहिए। कारण यह है कि जब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यह क्वेश्चन आपसे कर लिया जाए तो आप कंफ्यूज ना हो और वहां पर आप वह क्वेश्चन का आंसर गलत ना कर दें। Is that clear? चलिए अब बिना देरी किए, विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम हम प्रारंभ करते हैं आज का टॉपिक, जिसमें सबसे पहले हम फैक्ट के बारे में, फिर पवन के बारे में और पवन के पश्चात मैपिंग के थ्रू El nino और la nina के बारे में समझेंगे। अब ये पूरी घटना एक्चुअल में घटित कहाँ होती है तो पैसिफिक ओशन में, और पैसिफिक ओशन में घटित होने के पश्चात यह किस किस प्रकार से भारत की जलवायु को प्रभावित करती है, जरा हम इसको सीक्वेंस वाइज समझने का प्रयास करते हैं। चलिए यदि मैं सबसे पहले लेता हूं तो ये El nino और la nina एक्चुअल में इसको कॉल किया जाता है boy and girl of, sorry boy and girl child of Christ का इसको नाम दिया जाता है, है ना। इसका मतलब क्या है भाई, तो एक्चुअल में यह स्पेनिश भाषा के दोनों शब्द हैं, El nino और la nina. और एक्चुअल में यह पैसिफिक ओशन में ही घटित होती है यह पूरी घटना। दैट इज वाई इसको कालांतर में कालांतर में कहा जाता था एक छोटी बच्ची, और साथ में इसके लिए प्रयोग किया जाता था यह boy and girl child of Christ. तो यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, स्पेनिश भाषा का शब्द है, आपको यह बात याद रखनी है। अब ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, यानी कि जब भी El nino की कंडीशन आएगी तो इसमें कुछ अलग क्रियाविधि होगी, जब भी La nina की कंडीशन आएगी तो इसमें एक अलग क्रियाविधि आपको देखने के लिए मिलेगी। अब यदि इसमें बेसिकली हम बात करते हैं तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पवन रहती है ये कौन सी रहती है भाई, तो याद रखें इस पवन को नाम दिया जाता है सनमार्गी पवन। अब ये सनमार्गी पवन क्या है, तो जिसको आप व्यापारिक पवन और साथ में ट्रेड विंड आज तक बोलते हुए आए हैं ना, बस उसी को आज से आप सनमार्गी पवन का नाम देंगे। ये सनमार्गी पवन प्रवाहित होती है, दैट इज वाई यह El nino और la nina की कंडीशन यहाँ पर निर्मित होती है। और याद रखें कि यह सनमार्गी पवन या फिर इस ट्रेड विंड का प्रवाह किस प्रकार से देखने के लिए मिलेगा, तो ये सदैव आपको ईस्ट टू वेस्ट प्रवाहित होती हुई नजर आएगी, ईस्ट टू वेस्ट। अब देखिएगा कि एक्चुअल में होता क्या है, तो जब आप सागरीय क्षेत्रों को पढ़ते हैं और आज जब आप स्थलखंड को पढ़ते हैं तो वहां एक लाइन निकल के आती है कि भाई स्थलखंड जलखंड की अपेक्षा जल्दी गर्म और जल्दी ठंडे होते हैं। किस प्रकार से, तो आप पाएंगे कि जलखंड बेसिकली पारदर्शी हैं और जो स्थलखंड है ये अपारदर्शी हैं। और इसका परिणाम यह है कि जब आप किसी स्थलखंड को देखेंगे और स्थलखंड में यदि आप मृदा परिच्छेदिका को हटाने का प्रयास करें तो एक्चुअल में इस स्थलखंड का कुछ ही भाग सौर्यतप के द्वारा गर्म हो सकता है। कारण क्या है, यह सूर्य का प्रकाश अंदर प्रवेश नहीं कर सकता, और जब थोड़ा ही भाग इसके द्वारा गर्म होगा और जब आप इसको खोदना चालू करेंगे, ऊपर की मृदा को हटाना प्रारंभ करेंगे, तो इतने भाग की मृदा आपको गर्म देखने के लिए मिलेगी, पश्चात की मृदा आपको ठंडी देखने के लिए मिलेगी। बहुत रेयरेस्ट केस, और रेयर में भी रेयर केस में आपको उसके नीचे की मृदा भी, अर्थात तीन से चार इंच के पश्चात की मृदा भी आपको ठंडी देखने, सॉरी गर्म देखने के लिए मिलेगी, है ना, बहुत रेयर केस में। और ये रेयर केस कहां पर फॉलो होगा, तो डेजर्टिफाइड एरिया में, अर्थात जो मरुस्थलीय, मरुस्थलीकृत क्षेत्र है वहां पर यह फॉलो होगा। अदरवाइज इस चार इंच के नीचे की मृदा आपको ठंडी ही मिलती है। इसका मतलब क्या होता है कि भाई जो स्थलखंड है ये एक्चुअल में अपारदर्शी होते हैं और जलखंड एक्चुअल में पारदर्शी होते हैं, जिसके कारण जो सौर्यतप है यह सौर्यतप जलखंड में अंदर तक प्रवेश कर जाता है। तो याद रखें सौर्यतप जलखंड में जिस एरिया तक या फिर जिस गहराई तक प्रवेश करता है एक्चुअल में उस गहराई को कॉल कर लिया जाता है बच्चे क्या, इसे नाम दिया जाता है फुटिक जोन। और ये फुटिक जोन को समझना हमारे लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई ये फुटिक जोन होता क्या है। तो याद रखें जलखंड में सूर्य का प्रकाश जिस गहराई तक प्रवेश करता है उस गहराई तक के जल को, उस गहराई तक के पानी को नाम दिया जाता है फुटिक जोन का। और यदि हम फुटिक जोन की बात करें तो इसका बेहद ही महत्वपूर्ण रोल होता है इस El nino और la nina की कंडीशन में। किस प्रकार से, तो अब मैं आपको बता रहा हूं, देखिएगा।
यदि मान लो यह कोई जलखंड है, है ना, यह कोई जलखंड है, और यदि इस जलखंड में आप देखोगे तो केवल और केवल अब जलखंड कितना गहरा है, महासागर की तली कहां पर है, यह हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है। बेसिकली महासागर की तली को खोजने के लिए जो प्रयास किए गए ये बहुत बार हैं, है ना, जिसमें से सबसे सफल प्रयास रसिया ने 12 किलोमीटर तक की गहराई को खोद कर किया और 12 किलोमीटर के नीचे यह प्रवेश नहीं कर पाया। कहां पर? तो आपको यूरोप महाद्वीप में कोला प्रायद्वीप के आसपास यह क्षेत्र विद्यमान देखने के लिए मिलेगा। सॉरी, यहां पर यदि आप देखेंगे तो यह है कोला प्रायद्वीप वाला एरिया, यहां पर ये जो ये वाला क्षेत्र आ रहा है ना, यहां पर रसिया ने प्रयास किया था, परंतु इसमें भी सफल नहीं हो पाया कि भाई सागर तली एक्चुअल में कितनी गहरी है। क्लियर? तो हम ये मानते हैं कि भाई ये जो सूर्य का प्रकाश 200 मीटर की गहराई तक जा रहा है, यहां पर 200 मीटर की गहराई तक का पानी कैसा है, तो यहां पर ऊष्मा की मात्रा ज्यादा है, तापमान की मात्रा ज्यादा है, और तापमान की मात्रा ज्यादा होने के कारण इसी को आप नाम देते हैं फुटिक जोन का। क्लियर? अब इसका क्या अभिप्राय है भाई? तो अब इन दोनों ही बातों को आप कंपाइल करो। उसके पूर्व आप ये बात समझ लीजिए कि भाई यदि आप देखोगे यहां पर वही बातें लिखी हुई हैं कि महाद्वीप के एक भाग में ठंडी जलधारा और महाद्वीप के दूसरे भाग में गर्म जलधारा का विकास देखने के लिए मिलता है। ये सभी बातें मैं अभी क्लियर करने वाला हूं। क्लियर? यानी कि एक बार मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, एक बार नहीं हो पाया, फिर मैंने ये दूसरी बार स्टार्ट किया है। चलिए, यदि आप, आप देखेंगे तो एक्चुअल में घटना क्या घटित हो रही है, जरा इस बात को आप समझने का प्रयास करें कि भाई यदि आप El nino और la nina की कंडीशन को देखते हैं तो देखना यहां पर जस्ट अ सेकेंड, यहां पर अब आप ये बात समझें कि मैं यहां पर पूरी की पूरी कंडीशन प्रशांत महासागर के अकॉर्डिंगली बताने वाला हूं। यानी कि बेसिकली ये जो El nino और la nina है, ये दोनों ही घटनाएं आपको पैसिफिक ओशन में देखने के लिए मिलती हैं। मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था, जिसका प्रभाव आप पाएंगे कहां पर है, जिसका प्रभाव इंडियन ओशन में भी पड़ रहा है, परंतु ये प्रारंभ कहां से हो रही है और समाप्त कहां हो रही है, इस बात को जरा सा हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिएगा, अब दो बातें आपको याद रखना है कि जब भी आप महाद्वीप का डायग्राम क्रिएट करते हैं, जब भी आप महाद्वीप का डायग्राम बनाते हैं ना, तो इस महाद्वीप के डायग्राम में याद रखें कि पूर्व और पश्चिम कुछ और होते हैं, और जब आप महासागर को ड्रॉ करते हैं तो इसके कंडीशन में पूर्व और पश्चिम की दिशा कुछ और होती है। क्लियर? अब मैंने ये क्या क्या बनाया तो जस्ट मैं आपको बता देता हूं कि यह साउथ ईस्ट एशिया वाला पोर्शन, साउथ चाइना सी, ऊपर जाते हैं तो जापान सागर, येलो सागर यहां पर आपको देखने के लिए मिलते हैं, और फिर कामचटका पेनिनसुला, यहां पर आपको छोटे छोटे आइलैंड वाले नेशन देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर आपको कुरील आइलैंड देखने के लिए मिलते हैं, अलूशियन द्वीपीय चाप। और जब आप इस साइड आते हैं तो यहाँ पर याद रखिएगा बच्चे कि यह क्षेत्र आपको देखने के लिए मिलता है किसका, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट का, that is South America continent. ऊपर की ओर बढ़ते हैं तो यहां पर आपको मौजूद दिखाई देता है दैट इज मैक्सिको गल्फ, है ना, और यहां पर आपको दिखाई देता है क्या, दैट इज हडसन की खाड़ी। ऊपर फिर Queen Elizabeth group of island, और फिर यहाँ पर आपको मिलता है अलास्का वाला क्षेत्र, दैट इज कैलिफोर्निया वाला एरिया, यानी कि कनाडा, यूएसए और मैक्सिको वाला क्षेत्र, ये पूरा का पूरा कवर। अब मैं जिसको जरा सा एडजस्ट कर देता हूं ताकि ये हमको बेटर तरीके से अंडरस्टैंडिंग दे पाए। अब यदि आप यहां पर देखेंगे तो दैट इज इंडोनेशिया वाला पोर्शन है ना। अब देखिए यहां पर मैं घटना क्या बता रहा हूं, तो एक्चुअल में ये स्पेसिफिक क्वेश्चन में जो घटना हो रही है इन सनमार्गी पवनों के द्वारा, उस पर हम डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात अब, है ना। यहां पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यह है इंडोनेशिया वाला क्षेत्र, है ना। यहां पर यदि आप दक्षिणी गोलार्ध में देखेंगे तो दैट इज यह है हमारा अलास सॉरी ऑस्ट्रेलिया वाला क्षेत्र, है ना। अब मैं आपको कुछ पवनों के नियम बताता हूँ, है ना। यानी कि एक पवन है, मान लीजिए इसका नाम है सनमार्गी पवन। अब ये सनमार्गी पवन में कौन कौन सी क्रियाविधि होती है और ये एक्चुअल में घटना क्या क्या घटित करती है, जरा इस बात को समझने का प्रयास करें, है ना। इसके लिए सबसे पहले तो एक बात कि यदि कोई भी महाद्वीप है तो महाद्वीप के एक भाग में आपको सदैव याद रखना है कि ठंडी जलधारा मिलेगी और महाद्वीप के दूसरे भाग में आपको सदैव गर्म जलधारा का विकास देखने के लिए मिलेगा। जो बात मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले यहां पर नोट डाउन कराई थी कि महाद्वीप के एक भाग में अर्थात पूर्व की ओर आपको गर्म जलधारा और पश्चिम की ओर ठंडी जलधारा का विकास देखने के लिए मिलता है। अब ऐसा होता क्यों है, जरा अब आप मेरी बात ध्यान से समझें, है ना। मान लेते हैं कि कोई सा भी एरिया है, कोई भी एरिया मतलब कि मान लेते हैं भाई कि यह एक स्थलखंड है, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं। यहां पर एक स्थलखंड है और इस एक स्थलखंड में एक और आपको एक सागर विद्यमान दिखाई देता है, यानी कि यहां पर एक सागर विद्यमान दिखाई दे रहा है और दूसरी ओर दूसरा सागर विद्यमान दिखाई दे रहा है। अब एक्चुअल में यह जो सागर है अर्थात एक और यहां पर है और एक और जो सागर यहां पर विद्यमान है, इसमें हो ये रहा है कि भाई इन दोनों में ही जो फोटिक जोन है अर्थात 200 मीटर तक का जल यहां पर गर्म है, क्लियर। तो यहां से जो पवन चलना प्रारंभ हो रही है, इस क्षेत्र से जो पवन चलना प्रारंभ हो रही है वो इस फोटिक जोन के जल को कहां स्थानांतरित करेगी, इस स्थलखंड में स्थानांतरित करेगी, है ना। यानी कि ये जो स्थलखंड है यहां पर स्थानांतरित करेगी और जब इस फोटिक जोन के जल को इस स्थलखंड की ओर स्थानांतरित करेगी तो इसके परिणाम स्वरूप यहां पर जलवाष्पन की क्रिया प्रारंभ होगी। और जब यहां पर जलवाष्पन की क्रिया प्रारंभ होगी तो एक्चुअल में जलवाष्पन के द्वारा होता क्या है कि भाई जलवाष्पन के द्वारा जो जलवाष्प है एच टू है ये ऊपर जाती है, ऊपर जाने पर यह ठंडी होती है और ठंडी होकर इसमें कंडेंसेशन होता है, पश्चात इसके बादलों का निर्माण और फिर ये वर्षा कराती है। मतलब कि यहाँ पर ये पूरी प्रोसेस के थ्रू यहाँ पर मेघ निर्माण होगा इस क्षेत्र में और मेघ निर्माण के द्वारा फिर कुछ समय पश्चात यहाँ पर आप क्या पाएंगे कि यहाँ पर वर्षा प्रारंभ हो गई है। अब जैसे जैसे ये क्लाउड आगे की ओर बढ़ेंगे वैसे वैसे आप क्या पाएंगे कि इनमें ह्यूमिडिटी अर्थात आर्द्रता की मात्रा की कमी आ रही है। तो जब ये महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में पहुंचेंगे, महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में अर्थात दैट इज यहां पर जैसे ही ये पहुंचेंगे तो यहां पर पहुंचने पर जो वर्षा की मात्रा है यह बहुत कम हो जाएगी, है ना। और जब यहां पर बहुत कम हो जाएगी तो इसको मैंने एक वीडियो में डिस्कस कर रखा है कि भाई एक भाग में आपको उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों का विकास और दूसरे भाग में आपको किसका विकास, डेजर्टिफाइड एरिया का विकास देखने के लिए मिलेगा। इसका मेन रीजन क्या है? तो इसका मेन रीजन यही है कि महाद्वीपों के एक भाग में ठंडी जलधारा और दूसरे भाग में आपको कौन सी जलधारा, गर्म जलधारा का विकास देखने के लिए मिलेगा, अर्थात दैट इज कोल्ड करंट। अब मैं यहां पर इंग्लिश का प्रयोग इसलिए कर रहा हूं क्योंकि कुछ स्टूडेंट बट ऑब्वियस है होंगे जो कि यहां पर नोट डाउन कर रहे होंगे मेरे वीडियो। तो यहां पर एक जगह आपको गर्म जलधारा अर्थात दैट इज वार्म करंट और एक और ठंडी जलधारा अर्थात दैट इज कोल्ड करंट का विकास देखने के लिए मिलेगा। सॉरी, इसको मैंने उल्टा लिख दिया है ना, यहां पर होगी गर्म जलधारा, इसको मैं उठाकर यहां कर देता हूं, और एक और यहां पर होगी, यहां पर गर्म जलधारा और ये है हमारी ठंडी जलधारा। अर्थात ऐसा क्यों हो रहा है भाई? तो यहां पर ठंडी जलधारा आई कैसे? देखिए, अब ये व्यापारिक पवन जैसे ही बाहर निकलेगी, यानी कि यहां से ये बाहर निकलेगी, और जब बाहर निकलेगी तो फिर यहां फुटिक जोन के जल को ये दूर विस्थापित करेगी, और फुटिक जोन के जल को जब इसने दूर विस्थापित किया तो इसके परिणाम स्वरूप जो नीचे 200 मीटर के नीचे का जो जल था अब यह ऊपर आएगा, और 200 मीटर के पश्चात का जल कैसा है एक्चुअल में? ठंडा। तो यहां पर ठंडी जलधारा का विकास हो गया और यहां पर किसका हो गया? गर्म जलधारा का विकास हो गया। बस इतनी सी बात आप याद रखें कि ये एक महाद्वीप है। महाद्वीप के एक भाग में व्यापारिक पवनों की दिशा के कारण पूर्वी भाग में आपको वार्म करंट यानी कि गर्म जलधारा, और इन्हीं की दिशा के कारण पश्चिमी भाग में आपको कोल्ड करंट अर्थात ठंडी जलधारा का विकास देखने के लिए मिलेगा। सेम एज यदि आप साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के मैप को देखते हैं, है ना, यानी कि यदि हम साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट का मैप निकालें तो यहां पर आप पाएंगे, जस्ट अ सेकेंड, है ना, यहां पर आप पाएंगे कि जो पेरू वाला क्षेत्र है या फिर जहां पर आटाकामा मरुस्थलीय क्षेत्र विद्यमान है, यहां पर क्या हो रहा है भाई? तो मान लेते हैं कि यह है हमारा क्या, यह है एक्चुअल में यह है साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट वाला क्षेत्र, और इस साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में जहां पर आपको पेरू देश देखने के लिए मिल रहा है, अर्थात इस वाले एरिया में जहां पर पेरू मिल रहा है आपको, और यहां पर जहां आटाकामा डेजर्ट मिल रहा है, यहां पर एक पवन चल रही है जो कि एक्चुअल में ठंडी जलधारा है, और इससे नाम दिया जाता है पेरू की ठंडी जलधारा। ये कहां से बनी भाई? तो यह इसी प्रोसेस के थ्रू बनी है कि यहां से ये जो सनमार्गी पवन प्रवेश करना चालू करती है कहां पर? साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में। यहां पर अटलांटिक महासागर में जो फुटिक जोन है उसके जल को यहां विस्थापित करेगी, और यहां पर जो पैसिफिक ओशन है इसके जल को यह आगे की ओर ले जाएगी। बस यदि इतनी क्रियाविधि आपके समझ में आ गई, इतनी क्रियाविधि यदि आपके समझ में आ जाती है तो आप पूरा का पूरा El nino और la nina अच्छे से डिस्क्लोज कर पाएंगे, अच्छे से आप इसको डिस्कवर कर पाएंगे कि भाई एक्चुअल में यह El nino और la nina होता क्या है, और पूरी की पूरी घटना आप एक बार में समझ जाएंगे यदि आपको इतनी ये घटना समझ में आ गई। पवन चल रही है, ये पानी है, पानी के ऊपर से आप पंखा मार दो तो जिस ओर पंखे की दिशा है वहां पर पानी स्थानांतरित होगा। और फिर यदि मान लीजिए जब पानी आगे स्थानांतरित होगा तो यहाँ का पानी जो नीचे था वो ऊपर की ओर आएगा। तो बस यही है कि जो स्थानांतरित हुआ वो गर्म था और नीचे से जो आया वो ठंडा था, और नीचे से आने के कारण यहाँ पर ठंडी जलधारा और यहाँ से विस्थापित होने के कारण इसको आपने नाम दिया है क्या, गर्म जलधारा। इतनी बात समझ में आ गई हो तो ये बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आई हो तो वीडियो को रिवर्स कर कर देखिएगा, परंतु इस बात को समझे बिना आपको मैं बता दूं कि हो सकता है, हो सकता है सभी का दिमाग ऐसा नहीं होता, परंतु हो सकता है कि आपको आगे ही कहानी समझ में ना आने पाए। अब याद रखें कि मैं इससे आगे बढ़ता हूं कि भाई एक्चुअल में जब आप इस पूरे मैप को देखेंगे तो यह है हमारा कौन सा ocean, that is Pacific Ocean या फिर प्रशांत महासागर। मैं इसको ऊपर नोट डाउन कर देता हूं ताकि ये आपको बाद में कंफ्यूज ना करे। यह है प्रशांत महासागर और याद रखें इसी के परिप्रेक्ष्य में यह घटना कही जाती है कि भाई यह लोकल अकरिंग है और एक प्रकार का ग्लोबल इफेक्टिंग फिनोमिना में परिवर्तित हो जाती है ये। तो यह है हमारा पैसिफिक ओशन या फिर प्रशांत महासागर। यहीं पर यह संपूर्ण घटना आपको घटित होती हुई देखने के लिए मिलती है। जस्ट अ सेकेंड, तो देखिएगा एक्चुअल में कि जब भारत में मानसून आता रहता है, अर्थात जब भारत में मानसून का आगमन होता है, उसी के समकक्ष कहीं ना कहीं ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में चलने वाली जो व्यापारिक पवनें हैं, ये व्यापारिक पवनें इस फुटिक जोन के जल को आगे स्थानांतरित करती हैं, है ना। यानी कि यहां से वो चलना प्रारंभ करेंगी, यहां से चलते हुए जब वो आगे की ओर निकलती हैं, अब यहां पर दिशाओं का भ्रम हो सकता है, है ना। दिशाओं के भ्रम को आप यहां से दूर कर लें कि यह है यदि एक महाद्वीप, तो इस महाद्वीप का ईस्टर्न पार्ट कौन सा होगा भाई। यदि मैंने बोला पूर्वी भाग कौन सा है तो आप बोलेंगे कि सर ईस्टर्न पार्ट ये है और वेस्टर्न पार्ट ये है, है ना। और यदि मैंने महासागरों के कंटेक्स्ट में पूछ लिया तो देखो महासागर, अब जो इस साइड महासागर रहेगा उसका ईस्टर्न पार्ट ये रहेगा और इसका वेस्टर्न पार्ट आपको यह देखने के लिए मिलेगा। यानी कि जब भी मैं पैसिफिक ओशन की बात करूं कि ईस्टर्न पार्ट यानी कि इसका जो पूर्वी भाग है वो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पास है। देखो इसका जो पूर्वी भाग है यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पास है, तो हो सकता है कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो, परंतु यहां याद रखना महाद्वीप का जो पश्चिम है वो महासागर का क्या होगा, पूर्वी होगा। जो महासागर का पूर्वी होगा वो महाद्वीप का पश्चिमी होगा। आई थिंक आप बेटर तरीके से अंडरस्टैंड कर पाएंगे, है ना। तो यहां पर याद रखना कि यदि हम इस प्रशांत महासागर की बात कर रहे हैं तो इस पैसिफिक ओशन में पूर्वी भाग कौन सा होगा, जो कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पास है और जो यूएसए के पास है, और जो पश्चिमी भाग होगा ये कौन सा होगा, तो बेसिकली जो एशिया महाद्वीप के समीप आपको देखने के लिए मिल रहा है, है ना। अब यहां पर याद रखो कि ये पवन चल रही है और इस पवन के चलने के परिणाम स्वरूप, जस्ट अ सेकेंड, इस पवन के चलने के परिणाम स्वरूप जब यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी भाग से बाहर निकल रही है तो पूर्वी प्रशांत महासागर, यहां पर कौन सा एरिया है, तो दैट इज इसको नाम दिया जाएगा पूर्वी प्रशांत महासागर, ईस्टर्न पैसिफिक ओशन। तो पूर्वी प्रशांत महासागर के पैसिफिक सॉरी पूर्वी प्रशांत महासागर के फुटिक जोन के जल को यह आगे की ओर विस्थापित कर रही है। और जब यह आगे की ओर विस्थापित कर रही है तो इसका परिणाम यह हो रहा है कि यह जल विस्थापित होते हुए कहां पर आकर रुक रहा है, इस स्थलखंड के समीप। तो इसके परिणाम स्वरूप इस दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, सॉरी इस एशिया महाद्वीप के इस भाग में कहीं पर, है ना, यहां कहीं पर आपको एक निम्न वायुदाब क्षेत्र का निर्माण देखने के लिए मिलेगा, है ना। और ऐसा क्यों होगा? क्योंकि एक्चुअल में क्योंकि एक्चुअल में यहां पर पहुंचकर इस जल का तापमान ज्यादा था, है ना, तो जिसको विस्थापित किया उसका तापमान ज्यादा था। यहां पहुंचकर इस ता, अधिक तापमान वाले जल ने यहां का वायुदाब घटाया। और आपने भारतीय जलवायु में पहले ही पढ़ लिया है कि एक्चुअल में पवन का प्रवाह कैसे होता है, तो निम्न वायुदाब क्षेत्र से उच्च वायुदाब क्षेत्र की ओर इस पवन का प्रवाह आपको देखने के लिए मिलेगा। इसका परिणाम बच्चे ये हुआ कि यहां पर देखना, यहां पर तापमान अधिक, इस एरिया में जो टेम्परेचर है यह ज्यादा, और टेम्परेचर हाई के साथ जो प्रेशर है वो कैसा है, लो। क्लियर। और यहां पर एक अलग घटना हो गई, यहां पर एक अलग घटना हो गई कि यहां पर ठंडी जलधारा का विकास हुआ ना, यहां पर ठंडी जलधारा का विकास हुआ। अब मैं इसको ना रेड कलर से लिख देता हूं ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। तो इसको मैं रेड कलर से, रेड कलर का मतलब यहां का तापमान ज्यादा। यहां पर अब जैसे ही ये अंदर प्रवेश किया, यानी कि यहां का फुटिक जोन जब आगे बढ़ा तो इस एरिया में, इस एरिया में एक्चुअल में तापमान कम हुआ, और तापमान कम होने के परिणाम स्वरूप यहां का जो वायु दाब है यह बढ़ गया। क्लियर। और ये बढ़ा क्यों? क्योंकि एक्चुअल में जो नीचे का पानी था यह ऊपर आ गया। फुटिक जोन का जल हटाया तो नीचे ठंडा पानी जो था वह ठंडा पानी अब ऊपर आ गया। क्लियर। इसके परिणाम स्वरूप यहाँ का जो टेम्परेचर था, यहाँ का जो तापमान था यह कम हुआ, और जो वायु दाब है इसमें क्या हुई, वृद्धि हुई। मतलब कि यहां पर हाई प्रेशर जोन और दूसरी साइड क्या बना, लो प्रेशर जोन वाला एरिया। यह है लो प्रेशर जोन और यह है हाई प्रेशर जोन। और पवन प्रवाह सदैव कहां से होता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होता है। क्लियर। पवन प्रवाह सदैव आप पाएंगे कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होगा, तो इसका परिणाम कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर अब इस हाई प्रेशर से पवनें चलना चालू करेंगी और कहां चलेंगी, तो इस लो प्रेशर की ओर ये पवनें आगमित होंगी। तो कुछ इस प्रकार से इन पवनों ने चलना भी प्रारंभ किया। और जब इन पवनों ने चलना प्रारंभ किया तो यहाँ पर एशिया महाद्वीप है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, तो ऐसा तो होगा नहीं कि ये पवनें बिल्कुल ऐसी स्ट्रेट ही आए, है ना, ऐसी स्ट्रेट तो आएंगी नहीं भाई। ये पवनों में, इन पवनों में कुछ डायरेक्शन में परिवर्तन भी होगा, और जब डायरेक्शन में परिवर्तन होगा तो ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट, ये क्या है, ये ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट तक भी ये जाएंगी। और जब ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट तक ये जाएंगी तो इसके परिणाम स्वरूप याद रखें कि यहाँ पर जो इंडिया है, अर्थात यहाँ पर जो भारत है, इस भारत में अभी इसी समय आ रहा होगा क्या, इसी समय आ रहा होगा दक्षिण पश्चिम मानसून, और ये दक्षिण पश्चिम मानसून को क्या करेंगी, सहायता भी प्रदान करेंगी। क्लियर। अब देखना यहां पर यह पूरी प्रोसेस क्या है भाई, यहां पर यह पूरी प्रोसेस एक्चुअल में कहलाएगी एल सॉरी la nina की कंडीशन। यानी कि la nina क्या है, अब इसके कारण देखो la nina की कंडीशन में, यहां पर मैं पूरा का पूरा नोट डाउन कर देता हूं। क्लियर। La nina की कंडीशन में ऑस्ट्रेलिया सॉरी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के अर्थात साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के, ऐसे का मतलब है साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की जो वेस्टर्न पार्ट रहेगा अर्थात जो पूर्वी तट रहेगा, यहां पर आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, high pressure zone, high pressure zone देखने के लिए मिलेगा। और एशिया महाद्वीप के, एशिया महाद्वीप का जो ईस्टर्न पार्ट रहेगा यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगा low pressure zone, low pressure zone. और जो पवन प्रवाह है, यह पवन प्रवाह एक्चुअल में होगा साउथ अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया की ओर, अर्थात दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से यह ऑस्ट्रेलिया की ओर होगा। क्लियर। और इस कंडीशन को बेसिकली नाम दिया जाएगा क्या, इसे नाम दिया जाएगा la nina, अरे यार हाँ, इसे नाम दिया जाएगा la nina की कंडीशन। Is that clear? यानी कि यदि यहां पर फुटिक जोन का पानी या फिर फुटिक जोन का जल एशिया की ओर स्थानांतरित हो रहा है और यदि पश्चिमी प्रशांत महासागर में एक लो प्रेशर जोन का निर्माण हो रहा है तो ईस्ट पैसिफिक ओशन या फिर पूर्वी प्रशांत महासागर से कुछ स्थानीय पवनें जिनको हम सन्मार्गी पवन का नाम देते हैं, यह एशिया की ओर आएंगी या फिर यह पश्चिमी प्रशांत महासागर की ओर आएंगी और यह भारतीय मानसून को क्या करेंगी, स्ट्रांग। और इसका इफेक्ट आपको भारत में क्या देखने के लिए मिलेगा, तो बच्चे याद रखें कि इन इंडिया के पर्सपेक्टिव यदि हम बात कर रहे हैं तो इंडिया में आप देखेंगे कि जब भी la nina की कंडीशन निर्मित हुई है तो उस वर्ष वर्षा है ना, रेनफॉल में की इंटेंसिटी में आपको बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी देखने के लिए मिलेगी और इसका डायरेक्टली इंपैक्ट आप किस पर पाएंगे कि हमारे एग्रीकल्चर पर इसका डायरेक्टली इंपैक्ट देखने के लिए मिलेगा। हाँ, कुछ एरिया ऐसे जरूर रहेंगे जहां पर बाढ़ की कंडीशन निर्मित हो जाएगी, परंतु एक्सेप्शनली यानी हम उन सभी बातों को हटा देते हैं तो याद रखिएगा यहां पर आप पाएंगे कि एग्रीकल्चर बहुत अच्छा हो जाता है और भारत में वर्षा बहुत अच्छी होती है, अर्थात यहां पर जलापूर्ति हम कह सकते हैं कि उचित मानी जाएगी। Is that clear? तो ये जो कंडीशन है ये बेसिकली क्या है, यह है la nina की कंडीशन। अब किसी कारणवश, अब आप ये बात तो समझ गए हैं कि यदि इसी का उल्टा कर दिया जाए तो इसी की उल्टी कंडीशन क्या कहलाएगी, El nino की कंडीशन। और यदि El nino की हम बात करें तो याद रखें बच्चों कि जब कभी भी, जब कभी भी ये जो सन्मार्गी पवनें हैं, इन सन्मार्गी पवनों का जो पावर है या फिर इन सन्मार्गी पवनों की जो पावर है जब ये कम हो जाएगी, अब ये कम क्यों होगी, यदि मान लीजिए इनको सूर्यातप कम मिला, यदि मान लीजिए यहां पर वायुदाब प्रवणता में कमी आ गई या फिर वायुदाब प्रवणता में बहुत ज्यादा इंटेंसिटी, बहुत ज्यादा डिफरेंस आपको देखने के लिए मिला, यदि मान लीजिए सूर्य से आने वाले चुंबकीय तूफान में परिवर्तन आया है ना, किसी भी कारणवश।
यदि इन व्यापारिक पवनों के प्रभाव में या फिर इन व्यापारिक पवनों की पावर में आपको बहुत ज्यादा डिजास्टर डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, तो उस कंडीशन में यह जो फुटिक जोन वाला जल है, इस फुटिक जोन के जल को यह आगे विस्थापित नहीं कर पाएंगी, और जब यह आगे विस्थापित नहीं कर पाएंगी तो इस कंडीशन के परिणाम स्वरूप अब यहां पर दूसरी घटना यह होगी कि जस्ट अ सेकेंड, मैं ना इसको एक काम करता हूं, एज it is इसको कॉपी करता हूं, ठीक है। अब देखिएगा, ये जितने भी कारण मैंने आपको बताए, यदि मान लीजिए किसी भी कारण से यदि यह व्यापारिक पवन कमजोर हो जाती है तो यह फुटिक जोन के जल को आगे विस्थापित नहीं कर पाएगी, और जब यह फुटिक जोन के जल को आगे विस्थापित नहीं कर पाएगी तो याद रखें, अब एक बात मेरी छूटी है कि भाई यहां पर ये जो ठंडी जलधारा है, यानी कि ये जो ठंडा पानी नीचे से ऊपर की ओर आया है, इसके कारण यहां पर एक जलधारा का भी विकास होता है, और इस जलधारा को बेसिकली नाम दिया जाता है क्या, इसे नाम दिया जाता है हम्बोल्ट की ठंडी जलधारा। इसे नाम दिया जाता है हम्बोल्ट की ठंडी जलधारा। I think मैंने पीछे बताया कि ये कहाँ पर निवास, कहाँ पर प्रवाहित होती है, और इसी हम्बोल्ट की ठंडी जलधारा के कारण ही विकास हुआ है आटाकामा डेजर्ट का। और यदि आटाकामा डेजर्ट की बात करें तो याद रखें कि यह विश्व के सबसे शुष्कतम स्थानों में से एक है। यहाँ पर लगभग 25 वर्षों से 20 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा नहीं हुई है। अब आप मेरी बा, एक बात याद रखो कि यहाँ पर इस पूरी क्रिया के चलते जो अर्जेंटीना वाला भाग है वहां पर मत्स्य उत्पादन बहुत अच्छा होता है, अर्थात यहाँ के जो फिशरमैन है वो हमेशा आपको फायदे में ही देखने के लिए मिलेंगे। कारण क्या है कि यहां पर गर्म और ठंडी जलधारा का मिलन हो रहा है, यहां से आ रही है स्थानीय पवन यानी कि सनमार्गी पवन, और यह आगे जल को विस्थापित कर रही है, नीचे का पानी ऊपर आ रहा है तो जो प्लवक है यह भी ऊपर आ रहे हैं, और जब प्लवक ऊपर आ रहे हैं तो यहां पर जो फिशरमैन है उनके लिए ईजी अवेलेबल है क्या, फिशरीज, और ये फिशरीज को पकड़कर अपना जीवन यापन कर रहे हैं। तो याद रखें यह फिशरी का हॉटस्पॉट क्षेत्र है, और यहां से एक पेरू जलधारा प्रवाहित होती है, एक हम्बोल्ट जलधारा प्रवाहित होती है जो कि आटाकामा डेजर्ट का निर्माण करती है, जो कि विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। और यहां पर यह क्षेत्र जाना जाता है यहां के स्थानीय पक्षियों के लिए भी, और स्थानीय पक्षियों के लिए यदि यह क्षेत्र जाना जाता है तो याद रखना कि ये पक्षी सदैव यूरिन नहीं करते, यानी कि कभी भी यूरिन नहीं करते। इनका जो एक्सक्रेटा रहता है ये बहुत ज़्यादा डाइल्यूटेड रहता है, अर्थात जो इनका मल है ये बहुत ज़्यादा डाइल्यूटेड रहेगा, और इसी मल से यहाँ पर बनती हैं बर्ड ड्रॉपिंग रॉक्स, और इन्हीं बर्ड ड्रॉपिंग रॉक्स में बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको मौजूद दिखाई देता है नाइट्रोजन। क्लियर, और इसी का प्रयोग किया जाता है उर्वरक में। दैट इज वाई कि यदि आप अर्जेंटीना वाले पार्ट में देखें तो इस एक क्रियाविधि के कारण यहां पर इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज्यादा मिलेगा, और आप पाएंगे कि ये इंडस्ट्री बहुत ही कम समय में नष्ट हो गई थी। कारण क्या है, इसी का उल्टा प्रभाव, यानी कि यदि यह प्रभाव हो रहा है तो यह भारत के कंटेक्स्ट में भी बहुत अच्छा है और यह अर्जेंटीना के कंटेक्स्ट में भी बहुत अच्छा है, परंतु यदि इसका उल्टा प्रभाव हुआ तो इसी के उलट प्रभाव के कारण, जो कि अभी हम पढ़ने वाले हैं, इसी के उलट प्रभाव के परिणाम स्वरूप आप पाएंगे कि यहां अर्जेंटीना की जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं ये एक झटके में नष्ट हो गई थी, है ना। यहां पर आप पाएंगे इसका मेन रीजन है कि वह एरिया जहां पर लगभग 25 वर्षों से 20 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा नहीं हुई है, वहां पर अचानक से बहुत अधिक वर्षा का हो जाना, अर्थात ये जो एक्सक्रेटा के द्वारा जो निर्मित रॉक्स थी यह अचानक से पूरी की पूरी अपक्षय और अपरदन के संपर्क में आकर पूरी नष्ट हो गई, जिसके द्वारा यहां पर जो उर्वरक की इंडस्ट्री थी यह भी समाप्त हो गई। याद रखें यह El nino la nina ही है जिसका इतना ग्लोबल इफेक्टिंग फिनोमेना आपको देखने के लिए मिलता है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में ही एक लाइन बोली थी कि एक्चुअल में यह एक ग्लोबल इफेक्टिंग फिनोमेना है, परंतु एक्चुअल में यह लोकल अकरिंग होता है, अर्थात स्थानीय आधार पर घटित होने वाली घटना कितने वैश्विक स्तर पर प्रभाव डाल रही है कि अर्जेंटीना से लेकर यह इंडिया तक को प्रभावित कर रही है। और याद रखें कि इसका पूरा पूरा असर आपको पूरे इंडियन सॉरी पूरे इंडियन ओशन और साथ में पैसिफिक ओशन में देखने के लिए मिलेगा। अर्थात यहां पर अभी तक जो हमने डिस्कशन किया है यह El nino के बारे में किया है, जिसका प्रभाव आपको इंडिया के कंटेक्स्ट में बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव, यानी कि एग्रीकल्चर के परिप्रेक्ष्य में यदि हम देख लें, वर्षा के परिप्रेक्ष्य में यदि हम देख लें तो पॉजिटिव ही देखने के लिए मिलेगा। अब इसका नेगेटिव इंपैक्ट किस प्रकार से है जरा इसको समझने का प्रयास करिएगा। देखिएगा, अभी मैंने आपको बताया था कि यदि मान लीजिए यहां पर प्रवाहित होने वाली विंड यदि किसी भी कारण से या फिर व्यापारिक पवन किसी भी कारण से कमजोर हो जाती है, वीक हो जाती है, तो इसका क्या नेगेटिव इंपैक्ट देखने के लिए मिलेगा। अब ये वीक किस किस कारण से होगी, तो मैंने आपको बताया कि हो सकता है भाई सौर्यतप की मात्रा में कमी हो जाए, या फिर हो सकता है कि भाई यहां पर आपको किसी भी चीज में, जैसे कि सूर्य से आने वाली चुंबकीय तूफान में यदि आपको डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, यदि दाबांतर बहुत परिवर्तित हो जाता है तो इसके कारण ये जो प्रवाहित होने वाली पवनें हैं ये बहुत अधिक मात्रा में कमजोर हो जाती हैं। और यदि ये कमजोर हो गई हैं तो याद रखिएगा बच्चे कि ये फुटिक जोन के जल को, क्या बोल रहा हूं मैं, ये फुटिक जोन के जल को स्थानांतरित नहीं कर पाएंगी। और जब फुटिक जोन के जल को स्थानांतरित नहीं कर पाएंगी तो वह वाला एरिया या फिर हाई प्रेशर वाला एरिया जो कि निर्मित होना चाहिए था एक्चुअल में कहां, इस साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न पार्ट में, अर्थात ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में, पूर्वी प्रशांत महासागर में, वह निर्मित नहीं हो पाएगा। अर्थात यहां पर वह वाला क्षेत्र, अर्थात यहां पर आप क्या पाएंगे, जस्ट अ सेकेंड, यहां पर लो प्रेशर जोन का निर्माण होगा क्योंकि यह जल आगे स्थानांतरित नहीं होगा। तो यहां का जो सागरीय जल है इसका तापमान अधिक, और तापमान अधिक तो यहां पर संबंधित क्षेत्र का जो वायु दाब है यह कम मिलेगा। क्लियर, यानी कि यहां पर मैं नोट डाउन कर देता हूं इसको। इस क्षेत्र का जो टेम्परेचर है, अरे इस क्षेत्र का जो टेम्परेचर है यह हाई, और जो प्रेशर है अर्थात जो वायु दाब है यह लो होगा। और इस कंडीशन में अब फोटिक जोन का जल इस साइड आ नहीं पाया है, नीचे का जल ऊपर नहीं आ पाया है, तो यहीं पर समझ लो भाई इसका क्या नेगेटिव इंपैक्ट होगा। तो मैंने आपको प्रीवियसली बताया कि अर्जेंटीना में जो मछली व्यापार है या फिर अर्जेंटीना में जो व्यापार चल रहा है मेनली फिशरीज का, ये फिशरमैन के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी है। अब जब ये शिफ्ट ही नहीं हो पाया है तो इस कंडीशन में अब हो क्या रहा है, इस कंडीशन में अब यहां पर तापमान अधिक है और अब यहां पर फिशरी हॉटस्पॉट आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे, अर्थात अर्जेंटीना का व्यापार यहां पर पूरी तरह समाप्त हुआ। सेकेंडरी कि यहां पर यदि आप देखेंगे तो इस क्षेत्र में बेसिकली अब आपको वह क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा या फिर ऐसा सागरीय क्षेत्र विद्यमान दिखाई देगा जिसका तापमान अपेक्षाकृत, मैं अपेक्षाकृत की बात कर रहा हूं, है ना, यहां का तापमान आपको अपेक्षाकृत कम दिखाई देगा और वायु दाब इसके कंपैरेटिवली इसके कंपैरेटिवली ज्यादा देखने के लिए मिलेगा। और जब यहां का तापमान ज्यादा मिलेगा तो यहां का टेम्परेचर अपेक्षाकृत लो और प्रेशर हाई। तो अब इस कंडीशन में इन पवनों की दिशा कैसी हो जाएगी भाई? इन पवनों का डायरेक्शन एक्चुअल में पहले से उल्टा हो जाएगा। पहले से उल्टा होने का अभिप्राय कि अब यह हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर कुछ इस प्रकार से आपको गमित होती हुई या फिर चलती हुई देखने के लिए मिलेंगी। अब देखिएगा कि वह वाली पवन जो कि एक्चुअल में इंडियन मानसून को स्ट्रॉन्ग कर रही थी, इंडियन मानसून को सहारा प्रदान कर रही थी, अब यह इंडियन मानसून को सहारा प्रदान नहीं कर पाएगी। और जब ये इस प्रकार से चलेगी तो यहां पर प्रवाहित होने वाली जो ठंडी जलधारा थी वह भी नष्ट होगी। कारण क्या है कि अब ये वाली जो पवनें हैं यह आटाकामा, अर्जेंटीना, पेरू, इक्वाडोर वाले तटीय क्षेत्रों से टकराएंगी, ऊपर उठेंगी, संघनन की क्रिया होगी, बादलों का निर्माण होगा और यही करा देंगी क्या, वर्षा। और इसी के परिणाम स्वरूप याद रखिएगा कि भारत में मानसून स्ट्रांग नहीं हो पाएगा। और जब भारत में मानसून स्ट्रांग नहीं हो पाएगा तो इसको हम बोलेंगे कि आ रही है एक्चुअल में कंडीशन कौन सी, अल नीन, सॉरी आ रही है कंडीशन एक्चुअल में El nino की। और इस El nino की कंडीशन के परिणाम स्वरूप आप पाएंगे कि भारत में सूखा की स्थिति उत्पन्न हो गई है और यहां पर ऊपर मौजूद है क्या, कनाडा, और साथ में नीचे आता है यूएसए। यहां पर जो विंटर्स पड़ेंगे ये अपेक्षाकृत डाइल्यूटेड हो जाएंगे, यानी कि ये इतने कठोर विंटर नहीं रहेंगे। तो याद रखें यह कंडीशन कौन सी कहलाएगी हमारी, बेसिकली यही कंडीशन हमारी कहलाएगी El nino की कंडीशन। और El nino की कंडीशन में कहां पर हाई प्रेशर जोन और कहां पर लो प्रेशर जोन का निर्माण होता है, तो गिव मी योर आंसर, है ना, कि भाई यहां पर पवनें नॉर्मल हो जाती हैं या फिर पवनें कम स्ट्रांग हो जाती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप आप पाएंगे कि साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न पार्ट में अर्थात ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में निम्न वायु दाब का क्षेत्र, सॉरी निम्न दाब का क्षेत्र निर्मित होगा और एशिया महाद्वीप के पश्चिमी तट, सॉरी पूर्वी तट पर अर्थात वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में आपको कैसा क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा, दैट इज ये हाई प्रेशर जोन देखने के लिए मिलेगा। और यहां पर एशिया से लेकर एशिया से पवनें प्रवाहित होंगी साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की ओर, जिसके कारण ये जो भारत वाला एरिया है, भारत का मानसून अपेक्षाकृत स्ट्रांग नहीं हो पाएगा। और जब भी ये वाली कंडीशन निर्मित होगी तो इसको आप बोलेंगे कि इसका डायरेक्टली इंपैक्ट आपको भारत में भी देखने के लिए मिलेगा, अर्थात भारत में सूखा की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। यानी कि आज के इस वीडियो में हमने स्टार्टिंग में जाना सबसे पहले कि El nino और la nina होता क्या है। El nino la nina के पश्चात हमने एक व्यापारिक पवन के बारे में डिस्कशन किया। यह समझना इसलिए इंपॉर्टेंट था, कारण यह है कि यही दोनों कारण उत्तरदायी होते हैं एक्चुअल में, यही सॉरी यही पवन एक्चुअल में उत्तरदायी होती है El nino और la nina की कंडीशन के लिए। तो यदि आपको यह वीडियो समझ में आया हो कि भाई जब भी साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट से पवन प्रवाह एशिया की ओर होगा तो यह है कौन सी कंडीशन, la nina की कंडीशन। और जब भी पवन प्रवाह एक्चुअल में इस एशिया महाद्वीप से साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की ओर होता है और यह होने का कारण सनमार्गी पवन है। क्लियर। अब यदि ये दोनों ही कंडीशन आपको समझ में आ गई हैं तो आई थिंक इतने क्लियरिटी के साथ मैंने समझाया है तो आपको ऑल ओवर डेटा क्लियर हुआ होगा, है ना। अब ये El nino और la nina, इस पर मैंने एक डेडिकेटेड शॉर्ट भी बना रखा है, यदि आपको शॉर्ट्स में इसको समझना हो तो आप वहां पर भी जाकर इसको देख सकते हैं। क्लियर। तो El nino और la nina ये दोनों ही मैंने ईजी से ईजी टर्म में आपको समझाने का प्रयास किया है। यदि आपको समझ में आया हो और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करें, शेयर अवश्य करें और याद रखिएगा कि यदि आपको इन वीडियोस की पीडीएफ चाहिए हो तो ये आपको प्रोवाइड होती है geography by Abhishek Kumar Telegram channel पर। मैं प्रयास में लगा हूं कि भाई मैं इसका पूरा का पूरा एक लिंक आपको दे दूं जिसके थ्रू जिन स्टूडेंट्स को ये पीडीएफ नहीं मिल पा रही हैं उन तक भी इसकी पहुंच हो पाए, अर्थात आप स्कैन कर कर मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ पाएं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें और अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स यहां पर अवश्य देकर जाएं कि आपको सीरीज कैसी लग रही है। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।